भारत को TB की विमारी यानी 6 रोग से मुक्त करने के लिए काफी समय से अभियान चलाय जा रहे हैं अभी भी देश भर में सक्रिय 6 रोग खोज अभियान चल रहा है जिसके तहट 2025 तक देश को TB मुक्त करना है वही इसमें उप्योग की जाने वाली वैक्सीन में बदलाव किया गया है जिसको लेकर राष्टिय जल्मा कुछ ट्रोक संस्थान के डिरेक्टर स्रीपाद एपाटिल ने एटीवी भारत से खास बातचीत की है वैक्सीन टीवी के लिए काफी सालों से डिलॉप की गई थी उसका नहाम बिसीजी वैक्सीन जैसे बच्चा पैदा होते ही तीन-चार दिन में उसको एक्सीन दी जाती थी लेकिन बाद में इसका एफेक्ट नहीं है यह जो बीसीजी बैक्टेरिया है उसमें कुछ चेंजस ल दें तो एंड उसको यह मॉडिफाइड बैक्ट्रिया को इस्तमाल करें वैक्सीन के रूप में तो इसका काफी अच्छा एफेक्ट हो सकता है इसके ओकर अभी प्रिलिम्री स्टुडी चल रही है इसको लेकर के अपने पाइलट स्टुडी हमारे चटिसगर एरिया में